आज मैं आपके लिए बहुती डिलिशेस मसाला एक करी की रेसिपी लेके आई हूँ मैं रेसिपी शेयर करने से पहले पहले जो लोग अभी मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं जल्दी से सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए कि मेरी आने व मसाला एक करी बनाने के लिए हम जो इंग्रेडियन्ट यूस करेंगे आई उसे देखेते हैं फाइनली चॉप्ट अनियन 3 मीडियम साइज तोमैटो प्यूरी तीन टमाटर की बनाई है मैंने बॉल्ड एक 5-6 रेड चिली तो टेस्ट सॉल्ट तो टेस्ट क्यूमिन हाफ टी कॉरियन्डर लीफ चॉप्ट SPॉन कॉरियेंडर पौडर एप्ट थे च्पॉन मझाटि जिंगर प्रूडर वां टेबस स्पॉन साफ पॉर्डर वां टेबार वां टे इस्पॉन मरेटों कासूरी मिव टी वों टी शां कैंट नीग करी ज्म पेस्टटम तून जेंजर गार् लाल मिर्चा है, ड्राइ रेड चिली, तीन लॉंग, दो हरी लाइची, दो से तीन चोटे-चोटे दाल चीनी के टुकडे, वन इंच अराउंड होने चाहिए, तो आई चले कुकिंग को स्टार्ट करते हैं, अराउंट 8 टेबल स्कून मैंने मस्टेड ओयल दिया और ये गरम ह अच्छे से तो अब इसमें हम एक को फ्राइ करेंगे वाई चले एकस से एड करते हैं तो एक्स को लाइट गोल्डन ब्राउं प्राइ कर लीजिए अच्छे से और फिर इसको निकाल लीजेगो फिर इसमें अपनी ब्रेडी को प्रिपेर करेंगे तो एक्सलाइट बोल्डन ब्राउं फ्राइ हो चुके हैं तो हम इसे बाहर निकाल लेंगे और ओयल को थोड़ा सा कम करेंगे अरूंड 3-4 तेबल स्पून होना चाहिए ये और फिर हम इसमें ग्रेवी बनाते हैं तो आई चले ग्रेवी की प्रिपरेशन करते हैं 4 तेबल स्पून ऑफ मस्टेड ओए इसमें हम एड करते हैं दाल चीनी चोटी लाइची और लॉंग क्यूमिन सीट थर्टी सेकें ये फ्रैकल हो जाए फिर हम इसमें इसमें अनियन एड करेंगे चॉप दनियन आई चले अनियन को एड करते हैं ये देखें कितनी फाइनली छॉप है इसी तरीके से बिल्कुल बारिक-बारिक करनी है कि कोकिंग में ये बिल्कुल टेंडर हो जाए गल जाए तोड़ा से ट्रांस्लूसिंग हो जाए लाइट पिंग कलर की तब करने से कुछ करना है अब एड करते हैं रेड चिली ड्राइ रेड चिली इसके बाद एड करना है जिंजर कालिक पेस्ट टू टू त्री मिनिट इससे दे कुक कीज़े आप सब्सक्राइब असलोड पिंगुब हों तो पिंग करी कि तब करें से तक दूब संहीं करें करने तूं कितल दाएब टूंव जबन गुल्ड़न के लीटत अब दो्सराइब तुमेटर प्यूरी करते हैं। प्रीमेटची टो लीपी इसे स्लेट कर लिया है। अब तक पकानी है जब तक की और प्रीमेटर कुछाए। रूट के जब तक बड़ाने हैं। साफ आगृतर मौराय. प्रेक प्रीक पॉडर, प्रेस्यत्सटानाव. रेछ चली कीचेए, अपने काण्या एग। कम साफ चली बाइगे चली बाइस हो ऊंसे बाइब包 के से चली अच्छे से अपकुपड़ना है तो पानी एड़ करूंगी बट उसको आप थोड़ा से पहले माइक्रोवेव में गरम कर लिजिए ल्यूप वोटर इसमें आप करने जारी हूं अच्रव को आप भी तोमाट्य प्यूरी को तब तक कुफिरना जब तक बूब बढूब है जोख तक आप ना होज्धे में समय से स्लो ओंग अतुरो में में स्लो क्रीम कर शुक करते रहे है तो आई से ले बास लुप वाटर आप कर देते हैं आपके अरफ यॉप करेंगे और वोट करेंगे और उड़ सेपरेट करेंगे और पनायो चूप करें चूपूँर मुली सेपरेट रूर क्या शेक ज़ दो चूपू जुआ है बोडब दोड़ा से घंजा और जो चुकाल करना है कि हमें हर तरब से आइल से नजर आए थो तरब से और पाँड़ाइद आपता पार्च मिनिट और मजीदर एम से कूख करेंगे अब कॉर्णर्स पर देख सकते हैं कि और सेपरेट हो चुके हैं तो इसमें अब हम वर्टर एड़ करेंगे मैं दो कप पानी एड़ करूंगे इसमें एक कप और यह एड़ करती हूं दूसरा कप मेरे तो कप डूसरा की ड्याया है और यह थी अविए यह तो अविए फ्लोई नी रखना है यह थोड़ी थेख ड्रेवी अच्छी लगती है आप इसी नान के साथ खाएं पराटे के साथ थाएं यह सिंपल बॉयल राइस के साथ थाएं यह यह बहुत डिलिशस लगेगी आप जरूर एक और जट्राइब फुल कर लेना है इसे प्लेश कर लिए एक्स तरशे लिए गरम मसाला पाउडर, कसूरी मेती, कोरियंडर लीव्स, अधनिया एड़ कीचिए, लेखने में तो यह बहुत अच्छे लग रही है, गैरेंटी है कि आप सबके भी मुह में पानी आ रहा होगा, इसे हलके हाथ से बस हिला ले, जादा मिक्स करने की जरुवत है, इसे लो फ्लेम पे, बिल्कुल लो फ्लेम पे, हमें मैक्सिमम सेवन तो एट मिनिट्स कुक कर लेना है, तो आई चले मिलती हूँ आप से एट तो टेन मिनिट्स की बाद, तो एक्री अच्छे से कुख हो चुकी है, जब पहले फ्लेम को ओफ कर देते हैं, और इसका कलर, टेक् तो यह देखिए मसाला एक करी का फाइनल लुक, दिखने में तो यह बहुत खुबसूरत है, और इंशाला टेस्ट में भी यह बहुत अच्छी है, तो आप लोग भी मसाला एक करी को ट्राइ कीजे, मेरे स्टाइल में और अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर कीजे, और आप क आप सब मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, मैं इंस्टाग्राम की लिंक अपने डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में दे दूंगी, और इंशाला नेक्स वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ आपसे फिर मुलाकात होती है, तिल एन टेक केर, अल्लाहाफेज